साथ टेवे ना ग्रह कोई साथी, साथ दूजा भी खाली जो, औलाद कमी की अजब की हानि, जिंदा औरत दो बैठी हो। नमस्कार दोस्तों, आज का विषय है शुक्र अगर भाव नंबर चार में आकर बैठ जाए तो उसके बारे में लाल किताब क्या कहती है। दोस्तों, इस भाव में शुक्र इंसान को शुभ फल प्रदान करने वाला होता है। इस भाव के शुक्र को खुश्की का सफर कहकर पुकारा गया है। इंसान की यात्राएं बहुत होती हैं और इसका फल भी अच्छा है, क्योंकि ये भाव गृहस्थी और भौतिक सुख साधनों का घर भी माना जाता है। और इस घर में भोग विलास का कारक शुक्र बैठ जाए तो जातक का जीवन सदा बहार होगा। शादी के चार साल बाद इसे गृहस्थी और सभी सुख सुविधाओं का आराम अधिक मिलना शुरू हो जाता है। ऐसा जातक धनवान होता है और ऐसे जातक में कामाग्नि की अधिक मात्रा होती देखी गई है। जैसा कि मैंने स्टार्ट में ही लाल किताब की कुछ पंक्तियां बोली थी, इसका मतलब था कि भाव नंबर दो और भाव नंबर सात को देखकर फैसला लिया जाता है ऐसे इंसान की शादी का। अगर दोनों भाव ही खाली हो तो अक्सर देखा गया है कि इस इंसान के जीवन में दो औरतें होंगी और इसमें भी एक की उम्र बड़ी और या बराबर की और दूसरे की उम्र छोटी होती है। और अगर उन भावों में कोई ना कोई ग्रह बैठा हो तो फिर एक ही औरत होगी। फिर भी गृहस्थ का जो फल है उसका जो है वो पूरा सुख नहीं ले पाता। दोस्तों, इस भाव के शुक्र का अच्छा फल लेने के लिए इस इंसान को बृहस्पति का उच्च होना या कायम करना बहुत ज़रूरी है, जिसकी मदद से ये इंसान शुक्र का भी पूरा फल ले सकता है। और ऐसे इंसान के जो ननिहाल हैं उनमें मैंने अक्सर कुछ बुरे वाकयात होते भी देखे हैं। इस इंसान के जन्म लेने के वक्त खास करके जो मामा खानदान को लेकर, जैसे कि मामा को आर्थिक परेशानी या उसकी औलाद आदि ना होना या उसकी गृहस्थी का खराब होना वगैरह देखा गया है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो इस इंसान को बेटा पैदा होने में देरी या बेटा होता ही नहीं, जैसे योग देखे हैं मैंने। दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो शुक्र चार वाले को, उसके परिवार को, यानी कि उसके माता-पिता को खास करके ध्यान रखनी चाहिए, वह ये है कि ऐसे इंसान के घर में, खेत में, खलिहान में या किसी भी अपनी मालिकाना हक वाली ज़मीन में कोई भी बंद पड़ा हुआ या सूखा हुआ या छत डालकर बनाया हुआ कुआँ या कोई बड़ा बोरवेल ना हो, और अगर वह अब चालू अगर वह चालू हालत में नहीं है तो इसका बहुत ज़्यादा मंदा असर ऐसे इंसान की कुंडली में आ जाएगा, जो कि आपको ना सिर्फ गृहस्थी में रुलाएगा बल्कि आपके शुक्र के सब फलों को भी मंदा कर देगा, उसकी संपूर्ण चीज़ों को मंदा असर देना शुरू कर देगा। शुक्र भोग विलास और ऐश परस्ती का भी ग्रह है, इससे ये सब चीज़ें मंदे असर पर आ जाएंगी। ऐसे इंसान को औलाद नहीं होने के योग पैदा हो जाएंगे। इसलिए ऐसे योग को ख़त्म करने के लिए सोशल मीडिया पे नहीं बताया जा सकता, क्योंकि ऐसा करने से अर्थ का अनर्थ होने की संभावना ज़्यादा रहती है और इससे ऐसे इंसान को नुकसान ज़्यादा और फल और उसके फ़ायदे कम पहुंचेंगे। इसलिए आपसे निवेदन है कि अगर आपके साथ कुछ ऐसा बीत रहा है तो आपको किसी अच्छे लाल किताब के जानकार के पास आपको अपनी कुंडली ज़रूर दिखानी चाहिए, उसका विवेचन ज़रूर कराना चाहिए। वह आपका मसला आपको ज़रूर हल कर देगा, आपको कोई ना कोई उपाय बता देगा। बहुत से योग सबकी कुंडली में लागू नहीं होते हैं, पर लाल किताब में इसका वर्णन है। जैसे कि यहाँ पर सास बहू का झगड़ा लिखा है, और वह भी खास करके तब जब कुंडली में बृहस्पति लगन में हो या कुंडली में कहीं और कैसे भी चंद्र और शुक्र टकराव पर आ जाए, वगैरह वगैरह। मैं शुक्र भाव चार वालों को कुछ ऐसी हिदायतें ज़रूर देना चाहूँगा जिससे उनका फ़ायदा होगा, अगर वह इस पर अमल कर ले तो। ऐसे इंसान को दूसरों के अवगुण नहीं गिनाने चाहिए और ना ही किसी की चुगली आदि करनी चाहिए, बल्कि अगर आप किसी के गुण और अच्छी बातों के बारे में लोगों को बताते हैं तो इससे आपकी किस्मत भी चमकेगी और इन्हें लोगों को, अगर आप लोगों की गलतियों पर पर्दा डाल रहे हैं तो ये भलाई से आप अच्छे इंसान गिने जाएंगे। ऐसे इंसान को चाहिए कि कभी भी अपने घर की जो छत है वह कभी भी टूटी फूटी ना रखें, और ये आदत इसे शुक्र के सभी अच्छे और नेक फल को बढ़ा देगी, और अगर वह टूटी फूटी रहेगी तो यही आदत उसको नुकसान में बदल देगी। और तो और पत्नी की सेहत और माली नुकसान ये छत खराब होने की वजह से अलग से आ जाएंगे। अब बात करते हैं कि किस तरह के कारोबार आपको अच्छे रिजल्ट्स देते हैं।
शुक्र चार वाले को ऑटोमोबाइल्स, स्पेशली जो फोर व्हीलर्स का काम है, वह हमेशा फ़ायदा देता है। एनिमल हस्बेंड्री के अंदर फ़ायदा देखा गया है। एनिमल प्रोडक्ट्स, फ़ीड, इक्विप उसके एनिमल के साथ एनिमल्स की देखभाल के लिए किसी भी तरह के जो इक्विपमेंट्स हैं उसका निर्माण करना या सेल परचेज करनी फ़ायदा देगा। डेयरी प्रोडक्ट्स का बिज़नेस बहुत फ़ायदा देगा और उसमें भी खास करके दही का, मक्खन का वगैरह वगैरह। ऐसे इंसान को वॉचेस और इलेक्ट्रॉनिक बिज़नेस ये कभी भी करते वक्त विचार करके ही करना चाहिए, वरना हर आदमी को इसका फ़ायदा शायद ही मिले। जो आपको नहीं करना है वह है रेडियो और टेलीविज़न और किसी भी तरह के मीडिया से रिलेटेड बिज़नेस, ये आपको नहीं करना है। अब बात करते हैं उपाय की। गाय और बछड़े का दान बहुत फ़ायदा देगा। आड़ू की गुठलियां उनमें छेद करके सुरमा भर के घास वाली ज़मीन पर दबाने से आपको नेक फल मिलेंगे। ऐसे इंसान को अपनी पत्नी के सर पर हमेशा सोना धारण करवाना चाहिए, इससे लग्जरीज भी बढ़ेंगी और पत्नी की सेहत भी ठीक रहेगी। अगर पत्नी से किसी भी तरह की परेशानी आ रही है, चाहे गृहस्थ की या व्यापार की या लग्जरीज के साथ रिलेटेड या उसकी सेहत से रिलेटेड, तो आपको अपनी पत्नी से दोबारा शादी करना भी लाभदायक रहेगा। घर की पुरानी दहलीज कायम करना बिल्कुल मत भूलिए अगर आप अपना घर चेंज कर रहे हैं तो। ऐसे इंसान को कुएँ में केसर भी गिराना चाहिए, इससे आपको नेक फल मिलेगा। दोस्तों, जो मेरी कोशिश हमेशा यही रहती है कि मैं आपको लाल किताब के हर पहलू से जो आपकी जान पहचान है उसको मैं करवाने की कोशिश करता हूँ। और इसी तरह शुक्र जो है वो प्रेम और ऐश्वर्य और लग्जरीज का भी सूचक है और आपके जीवन साथी का भी। इसलिए आपको यहाँ आपके परिजनों को, आपके अपनों को मैं ये जानकारी ज़रूर देना चाहूँगा कि कुंडली मिलान मिलान के बिना आप शादी मत करिए। कभी-कभी शादी जो है वो बेमानी हो जाती है। कई बार जीवन साथी से अलगाव, विदाई, उस पे या खुद पे जानी माली नुकसान आदि झेलने पड़ते हैं। और कई योग तो ऐसे देखे हैं जिसमें खुद की बजाय ससुराल तबाह होते देखे गए हैं। ऐसे एक या दो नहीं सैकड़ों योग दिए गए हैं लाल किताब में, उनका वर्णन भी पूरे विस्तार से है। कुछ योग तो ऐसे हैं कि वर और वधु की कुंडली तो ठीक होती है परंतु समय गलत होता है।
यानी कि किसी खास उम्र से पहले या बाद में की गई शादी आपको उत्तम फल रहेगी, ऐसा लिखा गया है। इसलिए आपसे निवेदन है कि खाली सॉफ्टवेयर की मदद से किए हुए गुण मिलान या किसी वैदिक ज्योतिषी के अलावा आपको किसी अच्छे लाल किताब के जान किताब जानकार की मदद भी लेनी चाहिए। इससे आपका और आपके चाहने वालों का भला ही होगा। दोस्तों, हम नए नए टॉपिक लेकर आप पर, आपके पास हमेशा आते रहते हैं और आपका प्यार हम पर बना रहे, इसलिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिए। अगर किसी तरह का क्वेश्चन आए तो आप comment बॉक्स बॉक्स पे लिख सकते हैं, हम आपको इसका उत्तर ज़रूर देंगे। जल्दी मिलेंगे किसी नए विषय पर, तब तक आज्ञा दीजिए। नमस्कार।